नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे bihar SSC CGL के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि bihar SSC CGL जो इससे पहले निकला था 2014-15 के आसपास, उसका जो जो भी प्रोसेस था वो कंप्लीट कराया गया। और जो bihar SSC का इंटरमीडिएट लेवल पे जो निकला था, जो वैकेंसी निकला था लगभग तेरह चौदह हज़ार वैकेंसी था, तो उससे भी कंप्लीट कराया जा चुका है लगभग। आपको मैं दिखाता हूँ बिहार के ऑफिशियल वेबसाइट को मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखिएगा इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को एक नोटिफिकेशन आया था कि जितने भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए उनका फिजिकल टेस्ट के लिए एक नोटिफिकेशन निकाला गया है मेंस के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी खबर है आप लोग को, आप लोग के सामने यहाँ देखने को मिल रही है, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट आ, मतलब सारा कुछ है, 2014-15 वाला भी कंप्लीट कराया जा चुका है, ठीक है। अभी जो हमारे पास न्यूज़ है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ देखिएगा bihar SSC third graduate level notification 2021 के बारे में जो अभी निकलने वाला है। यहाँ पे आपको पेपर, इस पेपर में बताया जा रहा है कि 1500 वैकेंसी आने वाला है, बट मुझे लगता है कि लगभग 2000 से कम वैकेंसी देखने को नहीं मिलेगा। लगभग आपको 2000 वैकेंसी देखने को मिलेगा bihar SSC CGL में, जो कि आप लोग के लिए अच्छा मौका होगा बिहार में जॉब करने के लिए, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे कि ये वैकेंसी कब तक आएगा, तो ये वैकेंसी मुझे लगता है बहुत जल्द आपको जून जुलाई के आसपास देखने को मिल सकता है। एप्लीकेशन फ़ी मुझे जहाँ तक लगता है छः सौ रुपये होगा एप्लीकेशन फ़ी। और एज लिमिट के बारे में बात करें तो एज लिमिट यहाँ पे आप एज लिमिट हो सकता है यहाँ पे चालीस से सैंतीस साल हो सकता है, ठीक है। एज लिमिट यहाँ पे सैंतीस साल हो सकता है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो क्वालिफिकेशन आपका जो लास्ट ईयर मांगा गया था ग्रेजुएशन, क्योंकि सीजीएल है ना ये, तो ग्रेजुएशन मांगा जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट हो, आपका कैसा डिग्री होना चाहिए, ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए, ठीक है। और ओबीसी के लिए चालीस साल होगा और एसटी के लिए बयालीस साल होगा। और ग्रेड पी यहाँ देख सकते हैं कि नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस बयालीस सौ रुपये पर मंथ आपको मिलेगा। और सिलेक्शन जो प्रोसेस है, अगर चालीस हज़ार से, ये मैंने जागरण जोश में देखा था, अभी उसका न्यूज़पेपर मुझे दिख नहीं रहा है जहाँ पे मैंने देखा था, मैंने बहुत सर्च करने का कोशिश किया, बट मैंने देखा था कि यहाँ पे मैं बता रहा था आप लोग को कि हाँ, अगर चालीस हज़ार से कम बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई करते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस है, तो इस एग्ज़ाम का प्रीलिम से एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, सीधा मेंस एग्ज़ाम लिया जाएगा। अगर जो अप्लीकेंट होते हैं वो चालीस हज़ार से ज़्यादा होते हैं तो मेंस एग्ज़ाम भी होगा, मतलब पीटी और मेंस दो फेज में एग्ज़ाम कराया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी आप देखिएगा सौ रुपये और चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। और अगर हम बात करें यहाँ पे आ, कि एप्लीकेशन को कैसे फिल करना है, तो आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा bihar SSC के, ठीक है ना, bihar SSC का ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। तो ये जो नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है, ठीक है, 2000 के आसपास है आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगा। सीजीएल लेवल में सचिवालय का वैकेंसी देखने को मिलेगा। Exam Pattern के बारे में मैं बताना चाहता हूँ तो Exam Pattern आपका होता है, अ, मैथ्स, रीजनिंग और जीएस और जीके होता है, ठीक है ना। 150 नंबर का क्वेश्चन होता है, 50 नंबर का शायद होता है मैथ्स और साइंस होता है, मैथ्स और साइंस 50 नंबर का, 50 नंबर का रीजनिंग होता है और 50 नंबर का जीके होता है, जिसमें बिहार का भी जीके पूछा जाएगा। टोटल 150 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ आपको क्वालिफाई होने के लिए लगभग चाहिए होंगे 110 नंबर अगर आपका आता है तो आप क्वालिफाई हो सकते हैं जनरल कैटेगरी से, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, और भी किसी का कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा, और जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो मैं सबसे पहले प्रोवाइड करने का कोशिश करूंगा अपने चैनल पे आपको। और ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.